हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी का उपमा। फ्रेंड्स, ये Breakfast Recipe के लिए अच्छा होती है और बच्चों को भी बढ़िया होती है। चलिए आगे शुरू करेंगे। फ्रेंड्स, इसके लिए एक कढ़ाई लेके वो गर्म करके उसमें एक चम्मच ऑयल, एक चम्मच घी डाल के गरम कर दीजिए। उसमें एक चम्मच मूंगफली और आपका स्वादानुसार काजू भी डाल सकता है और आधा चम्मच राई, आधा चम्मच चने की दाल और आधा चम्मच उड़द की दाल डाल के आपने अच्छा से फ्राई कर दीजिए। उसके बाद बारीक कटा हुआ थोड़ा अदरक डाल दीजिए। उसके बाद कड़ी पत्ता भी डाल दीजिए। उसमें एक स्मॉल ऑनियन लेके उसको स्लाइसेस काट के वो भी डाल के फ्राई कर दीजिए। फ्रेंड्स, ऑनियन जल्दी सॉफ्ट होने के लिए, जल्दी पकने के लिए एक पिंच ऑफ साल्ट डाल दीजिए। उसमें आपका स्वादानुसार हरी मिर्च भी डाल दीजिए। थोड़ा प्याज फ्राई होने के बाद आपने कटा हुआ गाजर का पीसेस डाल दीजिए, कटा हुआ फलिया का पीसेस डाल दीजिए, थोड़ा सा मटर भी डाल दीजिए। फ्रेंड्स, ये ऑप्शनल होती है, आपको पसंद आए तो ज़्यादा भी डाल सकता है और आलू भी काट के भी डाल सकता है। और उसके साथ एक स्मॉल टमाटर पीसेस भी डाल के उसको आपने अच्छा से भून लीजिए। अभी दो मिनट के लिए ढक्कन रख के फ्राई करने के बाद फिर ढक्कन खोल के उसमें आपका पसंद आए तो स्वीट कॉर्न भी डाल दीजिए। एक पाव चम्मच से थोड़ा कम पेपर पाउडर भी डाल के एक बार उसको मिला के अच्छा से फ्राई कर दीजिए फ्रेंड्स। अभी फ्राई होने के बाद आप एक कप सूजी के लिए पाँच कप पानी डाल के आपने ढक्कन रख के उबाल दीजिए। उसमें आप स्वाद अनुसार नमक भी डाल दीजिए। फ्रेंड्स, कोई बनाता है थोड़ा टाइट वाला suji upma. हमारे घर पे हम थोड़ा पतला सॉफ्ट ही बनाती हूँ, क्यों ताकि बच्चों भी खा सकता है, इसलिए मैंने पाँच कप ले लिया। आपको टाइट पसंद आए तो तीन कप ले लीजिए। अभी दूसरा कढ़ाई लेके उसमें एक कप रवा लेके बिना ऑयल का दो मिनट उसको रोस्ट कर दीजिए फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, रवा को हिलाते रोस्ट करना ताकि वो नीचे वाला हिस्सा पूरा ब्राउन हो जाती है डल जल्दी। फ्रेंड्स, इधर हम जो कढ़ाई में पानी डाल के उबाल रहे हों वो उबल रही है। अभी इस स्टेज में आपने जो रोस्ट किया हुआ सूजी डाल के आपने अच्छी तरह से उसको मिक्स कर दीजिए बिना लम्स का। फ्रेंड्स, ये थोड़ी देर उबलने के बाद आपने दो तीन मिनट के लिए ढक्कन रख के उबाल दीजिए। फ्रेंड्स, धीरे धीरे पानी गाढ़ा हो रही है। उसके बाद दोबारा ढक्कन रख के और एक दो मिनट पक दीजिए। ऐसे वीडियो में मैंने दिखाया। बस यही है फ्रेंड्स सूजी का उपमा बनाने का तरीका। आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, have a nice day.